तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप ऑनलाइन आप घर बैठे आपका फ़ोन से ही आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर कर सकते हो ऑनलाइन। तो दोस्तों पहले क्या होता था कि ऑनलाइन आप नहीं कर सकते थे, आपका आप नियरेस्ट जो आधार सेंटर है या तो फिर बैंक पे जाके आपको आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर रजिस्टर करना पड़ता था। लेकिन अभी ये जो सर्विस है ऑनलाइन कर दिया गया है, आप ऑनलाइन कर सकते हो आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर। पहले से अगर आधार कार्ड पे आप, आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो आप इसको कर सकते हो। तो उसके लिए दोस्तों आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा और वीडियो को पूरा लाइक कर दीजिए, एक लाइक दोस्तों कर दी, कर दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपका जो फोन है, फोन का क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों इधर आपको एक वर्ड सर्च करना है जो कि है UIDAI, ठीक है। ये आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट का एड्रेस है। तो दोस्तों उसके बाद देखिए ऊपर में जो तीन डॉट दिख रहा है इधर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद देखिए इधर डेस्कटॉप साइट है, डेस्कटॉप साइट आपको कर लेना है, ठीक है। उसके बाद देखिए सबसे ऊपर में लिखा है UIDAI, ठीक है, इधर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो इस तरह कुछ खुल के आ जाएगा आपके पास। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद देखिए इधर लिखा है गेट आधार, ठीक है, और उसका देखिए नीचे ही लिखा है, मैं जूम करके आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। इधर देखिए लिखा है ऑर्डर आधार रिप्रिंट, ठीक है, इधर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से एक नया पेज खुल के आ जाएगा और देखिए इधर जो लिखा है नोट बोल के, ठीक है, ये आप पढ़ पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और इधर साफ साफ बोल दिया गया है कि ये जो आप आप रिप्रिंट मतलब मंगाएगा आधार आधार कार्ड का, उसके लिए आपको पचास रुपये चार्ज देना पड़ेगा। और उसके बाद जो कि आप नॉन रजिस्टर जो मोबाइल नंबर है वो आप आधार कार्ड के साथ अटैच कर सकते हो। दोस्तों इधर एक चीज आप लोग को बता देना चाहता हूँ, क्या क्या मतलब इधर कंडीशन है। दोस्तों आपका जो आधार कार्ड पे, जिस आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर रजिस्टर करेंगे उस आधार कार्ड पे पहले से कोई मोबाइल नंबर रजिस्टर ना, मतलब होना नहीं चाहिए, ठीक है। ऐसा कोई आधार कार्ड होगा जिसमें पहले से कोई मोबाइल नंबर रजिस्टर ना हो। और दोस्तों वो जो मोबाइल नंबर आप अपडेट करेंगे वो ही वो मोबाइल नंबर कोई भी आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद देखिए इधर लिखा है आधार नंबर, ठीक है, तो इधर आपका आधार नंबर दे दीजिएगा। और देखिए इधर लिखा है इंटर सिक्योरिटी कोड, और ये जो सिक्योरिटी कोड लिखा है थ्री फाइव जीरो वन, वो आपको इधर दे देना है। तो दोस्तों इधर मेरा जो आधार नंबर है मैं इधर दे दे रहा हूँ, तो मेरा जो आधार नंबर था दे दिया हूँ। और दोस्तों एक चीज बता दूं, ये जो कैप्चा है ये आपको भरने के लिए जैसे ही आप इधर मोबाइल से अगर आप करेंगे, जैसे ही इधर आप टच करेंगे तो देखिए दोस्तों इधर जो कुछ मतलब लाइन आ जाएगा, ठीक है। तो इसके इसको काटने के लिए आपको क्या करना है, इसका ऊपर आपको टच करके रखना है। टच करके रखने के बाद ये देखिए पूरा सिलेक्ट हो गया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको इसको कट कर देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए इसका ऊपर आपको लिखना है जो आपका जो कैप्चा है, ठीक है। जैसे कि मेरा देखिए कैप्चा है थ्री फाइव जीरो वन, तो मैं इधर थ्री फाइव जीरो वन लिख दे रहा हूँ।
उसके बाद आपको क्या करना है, जो कैप्चा आप लिखे हैं उसको फिर से आपको कॉपी कर लेना है। तो मैं इसको अब कॉपी कर ले रहा हूँ। देखिए कॉपी करना है, कॉपी करने के बाद फिर से उसको आपको सिलेक्ट करना है उसी का ऊपर, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद आपको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों वो जो लाइन है आप नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए इधर लिखा है रिक्वेस्ट ओटीपी और इधर देखिए लिखा है if you do not have a registered mobile number please check in the box, ठीक है। तो आपको सबसे ऊपर वाला जो बॉक्स है इसका ऊपर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद दोस्तों आप दोस्तों इधर आपको Mobile Number देना है, जो Mobile Number पहले कभी कोई आधार कार्ड के साथ लिंक ना हो, ठीक है। तो मैं इधर एक Mobile Number दे दे रहा हूँ। दोस्तों Mobile Number देने के बाद इधर देखिए लिखा है सेंड ओटीपी, ठीक है, इसका ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो Mobile Number है उस Mobile Number पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को दोस्तों इस साइड में देखिए लिखा है इंटर ओटीपी, इधर दे देना है, ठीक है। तो देखिए मेरा जो ओटीपी था वो आ गया है, मेरा ओटीपी है one two double nine eight nine. तो दोस्तों मेरा जो ओटीपी था मैं दे दिया हूँ। और उसके बाद देखिए लिखा है नीचे टर्म एंड कंडीशन, उसका बगल में खाली बॉक्स है, इधर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद दोस्तों आपको सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से एक नया पेज खुल के आ जाएगा और उसके बाद देखिए लिखा है मेक पेमेंट, ठीक है, इसका ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको पेमेंट का जो पेज है वो उसमें रिडायरेक्ट कर देगा और वहां जाके दोस्तों आपको पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों पेमेंट के लिए दोस्तों आप इधर डेबिट कार्ड से भी कर सकते हो या तो फिर मास्टर कार्ड या तो फिर आप यूपीआई जो आईडी है वहां से भी आप कर सकते हो। तो देखिए इधर बहुत सारा ऑप्शन आ गया है, credit card, debit card, net banking. तो मैं डेबिट कार्ड पे क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद देखिए आपका जो डेबिट कार्ड का नंबर है वो आपको इधर दे देना है, आपका जो कार्ड का नाम है वो आपको दे देना है और आपका डेबिट कार्ड का जो एक्सपायरी डेट है वो आपको दे देना है। और डेबिट कार्ड का पीछे एक तीन अंक का नंबर होगा, वो है सीवीवी नंबर, वो आपको इधर दे देना है। देने के बाद दोस्तों आपको पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। तो दोस्तों अभी मैं पेमेंट नहीं करूंगा क्योंकि पहले से मेरा आधार कार्ड पे Mobile Number रजिस्टर है। दोस्तों पेमेंट हो जाने के बाद आपका जो डेबिट कार्ड है, डेबिट कार्ड से पचास रुपये काट लिया जाएगा और आपका जो आधार कार्ड है उसके साथ जो Mobile Number अभी दिए थे उस Mobile Number अपडेट हो जाएगा। और दोस्तों एक, एक से दो हफ्ते के अंदर बाईस पोस्ट जो की है, स्पीड पोस्ट जो है, ठीक है, उसके द्वारा आपका जो आधार कार्ड पे जो एड्रेस है उस एड्रेस पे भेज दिया जाएगा। और जो आधार कार्ड आपको मिलेगा उस आधार कार्ड पे जो Mobile Number अभी अपडेट किए थे उस Mobile Number ऐड होके आएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह आप ऑनलाइन आपका आधार कार्ड पे Mobile Number रजिस्टर कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तब तक ले जाए।